नमस्कार दोस्तों में परीज मंसुरी स्वागत करता हूं आपका यूट्यूब चैनल माश्टरमाइट परीद में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आप अपने कंप्पूटर एपिट लेप्टोप में विंडोस 7 और विंडोस 10 अप्रिंग सिस्टम मे किस प्रेकार से डाउनलोड करके सेट कर सकते हैं साथ ही दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि सरकरी कामकाज में ओपिशल लूप से अब रित्य देव फॉन्ड और देवलिसिस फॉन्ड को प्रतिवंदित किया जाए अब मद्यप्रदेश में सरकरी कामकाज के लिए के वीडियो शुरू करने पहले अगर आप पेली बार आये हैं तो सब्सक्राइब कीजिए मास्टरमाइट फरीत को और बेल आइकोन को दबाईए ओल कीजिए ताकि नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीड पुप्रोक्त विश्यक मुख के सचिव मोदय की अध्यक्स्ता में दिरांग 10 अप्रेल 2013 को संपन साधिकार समेती की बेटक में ले गए निर्ड़ा के अनुसार निर्द्रशित किया जाता है कि मत्यप्रदेश शाषन के हिंदी में किये जा रहे समस्त प्यत्र वेवार और प्रियोग करना सुनस्चित किया जाए इस आदिश के जारी होने के साथ ही शाष्यकार में कृतिदेव डेवलेस या इसी प्रकार के अन्य फूंट का उप्योग ततकल प्रवाव से प्रतिबंदित किया जाता है इस फूंट के संबंद में विस्तर जनकरी भारत सरकर की वेबसेट www.irdc.in से निश्चिन डाउनलोड की जा सकती है साथ ही मेपाइटी की वेबसेट www.meepait.gov.in पर भी देखी जा सकती है दोस्तों यूनिकोर्ट फॉंट का मिनिवल आपको मेपाइटी की वेबसेट और IRDC की वेबसेट पर मिल जाएगा मैंने इसको डाउनलोड किया हुआ है दोस्तों यह वीडिया फाइल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिपशन में मिल जाएगी आप महां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों इसमें Unicode फॉन्ट के बारे में सारी जनकेश दी हुई है यह लेटर भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्सेन में मिल जाएगा आप महां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों इसके साथ ही 31 माई 2018 को एक और लेटर जरी हुआ था जिसमें शास्क्री पत्र विवार एम किर्या कर लापों के संबंदे टाइपिंग कारे में यूनिकोर्ट तक्निक के प्रयोग के संबंद में दोस्तों यह लेटर जरी किया गया था इसमें दोस्तों विशेद तरगत विविविन शास की विवागों कारे लेव द्वारा कंप्रोट टाइविंग कारे करने हैं तो हिंदी फोर्ट के रूप में देवलेस अत्वाक्रिति देव या इसी प्रिकार के अन्य फोर्ट का उपयोग आज भी किया जा रहा है सर्वस्रीकार्य भाषाई लिपीगी मानक के रूप में युनिकोर्ट का उपयोग सबी स्तरों पर बढ़ाने के उद्देश से मद्दिप्रदे शाषन सामान्य प्रजशन विवाग मंतरलय बोपाल द्वारा जारी आदेश 28 जून 2013 के माध्यम से शाष्की पत्र व्यवार एम किरिया कलापों में युनिकोर्ट का उपयोग अनिवारी कर दिया गया है तता शाष्की कारी में देव लेस टेन अत्वाक रिदी देव तेन या इसी प्रिकार के अन्य हिंदी फोर्ड का उपयोग परतिमंदित किया जा चुका है इसे क्रम में विज्ञान तता विज्ञान एउन तोद्योगे की विबाक के परिपत्र करमांग दिनांग 5 दिसंबर 2013 द्वरा युनिकोर्ट टेक्निक की प्रष्ट मुमी अउधारना विशेश्ताओं आदे की जनकरी उपलब्द कराई गई है अनुर्वादें की करपिया युनिकोर्ट टेक्निक की स्वार्व मुमिक स्यू करता यह पोंच को दिश्टिकत रखते हुए कंप्यूटर आधरित शास्की समाचारों में शास्की वेबसेट पर अपलोड की जाने वाली वेब सामागरी में तता अन्य शेत्री बाशाओं के लिए मानक रूप में युनिकोर्ट का उप्योग किया जना सुनस्चित किये जाए जिससे आहां मादमित तक सुष्णर प्रोद्योगी की आधरित स्यवाव एम सुविदायों की पहुंच सहस्ता से संभव हो सके तो दोस्तों यह दुनों लेटर और आपको युनिकोर्ट किस पिकार से डाउनलोड और सेट कर सकते हैं आए देखते हूं दोस्तों विंडोस सेवन ओपनिंग सिस्टम में हिंदी युनिकोर्ट रेमिंटन गेल की बोर्ड लेट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर का वेब्राउजर ओपन करना है उसम दोस्तों इंडिया टाइपिंग की ओपिशल वेब्सेट आपको ओपन करनी है अब दोस्तों सिंप्ली आपको क्लिक करना है डाउनलोड के उपर यहां पर आपको क्लिक करना है हिंदी टाइपिंग सोप्टर डाउनलोड के उपर और दोस्तों नीचे स्ट्रोल डाउनलोड क विंडोज एड 32 विया विंडोज 10 32 विट ये विंडोज टैन 64 विट तो उसकी हिसाफ से आप यहां पे अपना शूप्यर डाउनलोड कर सकते हैं इसको चेक करने का सबस्टा सरीख है दोस्तों शिंपली आपको इसको मीनिमाईस कर देना है अब आपको कंप्पूर पर जाना ह और प्रोपर्टिस के अंदर जाना है तो दोस्तों आप यहां से अपने Windows का एडिशन चेक कर सकते हैं दोस्तों मेरा कंप्टर Windows 7 Professional है और दोस्तों इसमें सिस्टम टाइप है 64-bit operating system तो दोस्तों मैं Windows 7 64-bit वाला setup यहां से डाउनलोड कर लेता हूँ यह वाला Windows 764-bit मैं इसके डाउनलोड रहना चलो हो जाएगा दोस्तों देखिए यहां पर डाउनलोड हो गया है यहां पर show in folder के उपर क्लिक करता हूँ और दोस्तों यह zip folder है तो मैं simply इसके उपर add लिक करता हूँ और extract head कर लेता हूँ तो दोस्तों हमारा setup इस folder के अंदर आ जाएगा simply इसको double लिक करके open कर लेना है और यहां से आपको setup के उपर double लिक करके इसका setup open कर लेना है तो देखिए दोस्तों यहां पर hindi indic input 2 का setup wizard चलो हो गया है simply आपको next करना है यहां से everyone करना है next करना है फिर next करना है दोस्तों हमारे system में Hindi Unicode Remington Gail keyboard layout का setup install हो रहा है देखिए दोस्तों इसमें लिखाओ आ गया है Hindi indic input 2 has been successfully installed click close to exit simply इसको close कर देना है और दोस्तों इसको भी close कर देना है अब दोस्तों आपको जाना है अपने system के control panel के अंدर यहां से windows बेटन पर क्लिक करेंगे यहां पर जाना है control panel के उपर क्लिक करेंगे यहां पर जाना दोस्तों आपको regional language के अंदर दोस्तों regional language का dial toolbox open हो जाएगा अब आपको simply click करना है keyboard and language के उपर यहाँ पर change keywords के उपर click करना है दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पर आपको keyword layout दिख जाएंगे अगर दोस्तों यहाँ पर hindi, indic, input 2 यहाँ पर नहीं आता है तो simply आपको यहाँ पर add के उपर click करना है यहाँ से hindi select करना है दोस्तों और यहाँ से यह predefined ऐसा आएगा simply इस पर plus पर click करेंगे और यहां से Hindi Indic Input 2 के उपर आपको check लगा देना है और okay कर देना है तो दोस्तों इसमें पहले से आ रहा है तो करने की ज़रूत नहीं है अब दोस्तों simply आपको record setting करनी है यहाँ पर echo tape है language bar इसके उपर अगर कोई सा भी दूसरा option है तो simply आपको plotting और desktop इसके उपर radio बटन के उपर click कर देना है और apply कर देना है और दोस्तों इसको okay कर देना है इसको भी okay कर देना है अब दोस्तों कोई भी अपना typing software open कर देना है simply हम keyboard से press करेंगे अल्टरोड shift तो दोस्तों अब यहाँ से हम typing करके देखते हैं कि हमारा गेल चलता है यह नहीं चलता है तो देखें दोस्तों हमारे typing हो रही है अगर दोस्तों यहाँ पर रेमिंटन गेल में typing नहीं होती है तो simply आपको यह जो floating widget दिख रहा है simply यहाँ से हिंदी करना है यहाँ से हिंदी इंडेक Hill हो है और दोस्तों यहाँ से सेटिंग में जाना है और यहाँ से क्लिक करना है और यहाँ से आपको चलिक करना है कि कि Amp species लेंटन गेल के दुश्तम में कर सकते हैं अब दोस्तों हम देख लेते हैं कि विंडोस 10 में हम हिंदी यूनिकोर डेमिंग्टन गेल केबोड लेओट किस प्रकार से इस्ट्रोल कर सकते हैं तो सिंप्ली आपको वापिस ओपन करना है अपना वेब डाउजर यहां पर आपको लिखना है इंडिया टाइपिंग और इंट सिस्टम के इसाप से आपके पास बहुत सारे हिंदी टाइपिंग सोफ्टर आपके मिल जाएंगे यूनिकोर वाले अब आपके सिस्टम में कौन सा ऑपर इंस्टाल है और कितने बिट का है यह देखने के लिए सिंप्ली आपको इसको मिनिवाइस कर देना है अब आपको जा यहां पर सोफ्टेर डाउनलोड कर लेता हूं यहां से विंडोस 10 64-bit आपको जो भी उप्रिटिंग सिस्टम में उसके हिसाप से आप यहां से डाउनलोड कर सकते हों सोफ्टेर मैं सिंप्ली इसके उपर क्लिक करता हूं तो देखिए दोस्तों हमारा सेटप डाउनलोड होन तो देखिए दोस्तों हमारा सेटप एक्स्टेक्ट हो गया है अब मैं सिंप्ली इसका सेटप ओन कर लेता हूं यहां से नेक्स्ट एवरिवन नेक्स्ट नेक्स्ट और इसको सिंप्ली क्या भी लिखाओ आगा है हिंदी इंडिक इंपूट 3 हैस बीन सेक्सेस्पुल को क्लोज कर देना है अब दोस्तों आपको कोई भी अपना टाइपिंग सॉप्टर ओपन कर लेना है जैसे मैं वर्ड ओपन कर लेता हूं आप दोस्तों यहां पे आपको keyboard से आप altr shift बॉटन भी दबा सकते हैं और दोस्तों यहां से आप taskbar में click करके यह English आईये लिखा हुआ रहा है, यहां से आप Hindi-Indic input 3 इसके ओपर click करकी भी आप रेविंटने गेल keyboard layout select कर सकते हैं तो मैं दोस्तों सिंप्लि इसको पर click कर देता हूँ और देखते हैं दोस्तों कि हमारी timing होती है नहीं होती है तो देखें दोस्तों हमारी Bentayil में typing हो रही है अगर दोस्तों यहाँ पर आपको कोई language preferences के उपर click करना है अब दोस्तों आपको click करना है यहाँ पर spelling typing and keyboard setting के उपर अब दोस्तों आपको नीचे यहाँ पर scroll down करके जाना है आपको यहाँ पर click करना है advanced keyboard setting के उपर यहाँ पर दोस्तों एक option मिलेगा आपको यहाँ पर यह checkbox है use the desktop language bar when it's available इसके उपर click कर देना है और इसको close कर देना है तो दोस्तों आपकी language bar screen के उपर आ जाएगी आप simply आपको यहाँ से हिंदी select करना है English हो तो और यहाँ से आपको Hindi input 3 select करना है अब यहाँ से आपको setting के उपर जाना है यहाँ पर keyboard के उपर click करना है और यहाँ से हिंदी डेमिंटन गेल सेलेक कर लेना है तो दोस्तों आपकी प्रोब्लम सोल हो जाएगी आपका इसमें रेमिंटन गेल के बूर्ड लेयाओड चलने लग जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप विंडोस 10 के अंदर हिंदी डेमिंटन गेल उनिकोर्ड फॉन्ट का सेटप इस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक जरू कीजे चैनल सब्स्राइब कर लिजे बेल एकुन दबा दीजे मिलते किसी नए और इंट्रेस्